Hello friends, welcome to the channel. आज मैं आपको अलग और easy तरीके से फंदे डालना बताऊंगी। देखिए, जब हम फंदे डालते हैं तो यहाँ नीचे हमारी एक प्रॉपर किनारी आनी चाहिए। कई बार क्या होता है, देखिए ये इस तरह से उबड़ खाबड़ आती है, जो स्वेटर में भी एक नीट लुक नहीं देती है। किनारे का देखिए स्वेटर पे बहुत डिफरेंस पड़ता है। ये इस तरह का लुक आता है। बाजू पे भी अगर आप देखते हैं तो इस तरह का एक नीट लुक आना चाहिए, ठीक है। आज मैं आपको बताती हूँ कि easy तरीके से हम किस तरह से डाल सकते हैं। ये जो आज मैं बता रही हूँ आपको, ये मैं Crochet के हेल्प से बता रही हूँ कि Crochet के हेल्प से किस तरह से बना सकते हैं। ये मैं सिंगल धागे से ही डाल रही हूँ। अब सबसे पहले देखिए, ऊन को लिया, ऊन को इस तरह से उंगली पे फोल्ड करके एक फंदा इस तरह से, ये क्यूब बीच में से खींच के ये एक फंदा मैंने बना लिया। शुरू करेंगे। शुरू करने के लिए देखिए सबसे पहले मैंने धागा लिया, अपनी फिंगर पे इस तरह से लपेटा, बाहर निकाला। अब ये जो मेरा बैलेंस थ्रेड है इसको मैंने इसके बीच में इस तरह से रखा। ये देखिए मेरा क्यू शेप आ गई। अब बीच में से मैं अपने Crochet hook के साथ इस धागे को खींच लूंगी। ये मेरा इस तरह से आ गया। अब इसके बाद जो मेरी सिलाई है जिसके अंदर मुझे फंदे डालने हैं, उन दोनों को मैंने इस तरह से पकड़ा। धागा मेरा नीचे जा रहा है, ये सिलाई मेरी ऊपर है, धागा मेरा नीचे है, ठीक है। अब मैंने इस धागे को इस सिलाई के ऊपर इस तरह से लपेटा, Crochet में से उसको निकाल दिया, फिर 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 लपेटा, Crochet में से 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 निकाल दिया, फिर लपेटा। ये देखिए कितनी आसानी से हमारे फंदे डल जाएंगे। ये देखिए ये इस तरह की किनारी नीचे आएगी, किनारी इस तरह से आएगी। अब मुझे जितने फंदे डालने हैं मैं उतने फंदे डाल लूंगी। इस तरह से लपेटा, अब देखिए ये फंदे मैंने डाल लिए हैं। अब जब मेरे फंदे कंप्लीट हो जाएंगे तो जो लास्ट फंदा मेरे Crochet hook के अंदर है उसको भी मैं इसी के अंदर इस तरह से डाल दूंगी और यहाँ धागे को खींच लूंगी। अब ये करने के बाद देखिए इस तरह से आएगा, किनारी इस तरह से आ जाएगी। देखिए बिल्कुल एक साथ एक जैसी किनारी आएगी। आप चाहें तो सेम प्रोसेस डबल धागे के साथ भी कर सकते हैं, जिसमें हम दो बार धागे को बल देंगे तो उससे मेरे डबल वाले फंदे आ जाएंगे। अब इसको जिस तरह मैं नॉर्मल Bunai करती हूँ उस तरह ही कर लूँगी। ये देखिए Bunai मेरी नॉर्मल तरीके से ही होगी। देखिए ये इस तरह की किनारी आ जाएगी, बिल्कुल सफाई से इजीली सिंगल धागे के अंदर ये है और बहुत आसानी से हो जाती है। एक बार ट्राई करेंगे तो बहुत इजीली ये फंदे डल जाते हैं। I hope आपको ये अच्छा लगेगा आइडिया और आप इसको जल्दी ट्राई करोगे। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन है तो प्लीज़ मुझे लिखिएगा। Thank you for watching.